Hi there, RB here from IITCA Technology and Beyond. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक नई तरह के चीज़ की, that is dynamic name range. Name range हमें मालूम है, हमने कर रखी है, लेकिन डायनामिकली क्या वो हम देखते हैं। आप सबसे पहले तो कि नेम रेंज क्या होती है, ये, ये मेरी रेंज है, इसमें अगर मैं दिखाना चाहूँ तो यहाँ पर मैंने ये रेंज जो है वो डिफाइन करके बेसिकली एक एरिया लेते हैं और उस एरिया को हम इस तरह से डिफाइन कर देते हैं। तो आप कहेंगे कि फिर ये दूसरा डाटा सेट क्या है? दूसरा डाटा सेट कुछ भी नहीं है, this is basically VLOOKUP जो कि नेम रेंज से जो है वो पिक कर लेगा। तो यहाँ पे हम सीधा ही एरिया ना देकर हम उसको पहले एक डिफाइन कर लेते हैं और फिर यहाँ पर हम इसको यूज कर सकते हैं। और यही चीज जो है वो नीचे भी है, यहाँ भी है और यहाँ भी है। तो क्या हुआ कि रेंज एक रही लेकिन हमने वैल्यूज जो है वो अलग-अलग निकाल ली। अब क्या हो, कल को अगर मैं कुछ यहाँ पर ऐड कर दूं, ठीक है, एंड यहाँ पर मैं सेम फार्मूला कॉपी करूं तो क्या होगा, मेरे पास एन ए आ जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो मेरी रेंज है वो यहीं तक है। अब वो कैसे यहाँ पर बढ़े, या इसको इस तरह से देखते हैं कि मैं यहाँ कुछ भी टाइप करता जाऊं वो यहाँ पर जो है वो अपने आप उसको कुछ भी हो यहाँ पर उसको वो पिक कर ले। यहाँ कुछ भी टाइप किया और इस रेंज में अपने आप आ गया। तो बस यही हमको इस वीडियो में देखना है। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए इस ट्रिक को परफॉर्म करेंगे with the help of two Excel functions, offset and count A. तो मैं वही चीज वो डाटा सेट ले लेता हूं दो के दो जो मैंने अभी पीछे डिस्क्रिप्शन बताए थे, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ा आपको ऑफसेट के बारे में बता देता हूं। ऑल्दो पीछे भी हम, अ, कुछ वीडियोस में ऑफसेट की बात कर चुके हैं, प्लीज, अ, आप उनको भी देख लीजिए, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार ही एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे मैं एक छोटा सा डाटा सेट लेता हूँ ये वाला, और यहाँ पर जो भी वैल्यू है वो जीरो से शुरू होती है। तो ऑफसेट जो होता है हमेशा जीरो से शुरू होता है, जीरो वन टू और फिर वैल्यूज। अब कैसे इसको यूज करेंगे, यहां पर मैं करता हूं ऑफसेट। सबसे पहले मैं देता हूं रेफरेंस कहां से शुरू होना है, और इसके बाद रोज मेरे को जीरो रो चाहिए और जीरो कॉलम, मतलब जहां से रेफरेंस शुरू हो रहा है मेरे को सबसे पहले वही चीज दे दो, तो वो जीरो को ले आएगा। और इसी तरह से अगर हम यहां पर वन कॉमा वन कर देंगे तो क्या होगा, वो इस वैल्यू को ले आएगा। कैसे, ज़ीरो वन ये तो हो गया कॉलम। इसी तरह से ज़ीरो रो और फ़र्स्ट रो में ये आ रहा है, इसी तरह से आएगा। और इसका एड्रेस क्या होगा? This is second row and second column. इस तरह से आप ऑफसेट से फटाफट से जो है वो निकाल सकते हैं किसी भी वैल्यू को। जैसे हम वीलुकअप वगैरह से लेते हैं, इसी तरह से हम ऑफसेट से भी ले सकते हैं। अब इसी चीज का जो का हमको जो है वो यूज करना है अपनी नेम रेंज में। इसके लिए हम फॉर्मूलाज में जाके नेम मैनेजर में भी जा सकते हैं, या फिर हम कंट्रोल F3 का भी यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर आकर हम अब यूज करेंगे अपने ऑफसेट का, ऑफसेट ऑफ दिस। ये है मेरा रेफरेंस जहाँ से शुरू हो रहा है। इसके बाद यहाँ पर मेरे को जीरो रो और जीरो कॉलम चाहिए। और यहाँ पर अब बात करते हैं, अब हम वहाँ पे हमने देखा था जब हमने सिंटेक्स की बात की थी, तो उसके आगे हम रो एंड कॉलम के आगे हम विड्थ एंड हाइट भी दे सकते हैं। तो सबसे पहले हम हाइट देते हैं, कितनी हाइट तक हमको चाहिए डाटा और कितनी विड्थ तक हमको जाना है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो हम सबसे पहले बात करते हैं कि कितनी हमको हाइट चाहिए अपनी नेम रेंज की, जो डायनामिकली क्या हो, चेंज होती रहे। तो उसके लिए मैं क्या करता हूं, काउंट ए फंक्शन करता हूं। काउंट ए फंक्शन क्या करता है, बेसिकली उस रेंज के अंदर जितने भी वैल्यूज एंटर होती हैं, चाहे वो नंबर हो चाहे वो टेक्स्ट हो, उसको वो काउंट करता जाता है और बाद में बता देता है कि इतना जो है वो नंबर आया है और वही हम यहाँ पे देंगे एज अ विड्थ। तो मैं ये ले लेता हूं, यहां तक सपोज ले लेता हूं इसको मैं, ये मैंने ले लिया इसको, यहां पर मैंने दिया इसको, और इसको मैं ये ले लेता हूं यहाँ पे, और यहाँ पे मैं देता हूं मेरे को सिर्फ फर्स्ट कॉलम ही चाहिए। तो इससे क्या होगा, okay I need to close the count a ये देखिए अब इसने क्या किया, इसने अगर मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो वो क्या करेगा, यहाँ पर एक रेंज मेरे को दे देगा। और अगर मैं यहाँ पर ये देखिए ये वैल्यू नहीं आ रही क्योंकि मैंने नेम रेंज वहाँ पर चेंज कर दी है। तो उसके लिए क्या करें हम, हम उसके लिए क्या क्या करेंगे कि वो जो हमने एक ऑप्शन और थी ना एंड में जहां हमने वन दिया था, अगर इसको मैं यहाँ पर टू कर दूँ, मतलब कि क्या हो कि मैं यहाँ पर अगर विड्थ बढ़ा दूँ तो क्या होगा, वो मेरा क्या हो जाएगा, कॉलम बढ़ जाएगा। ये मैंने लिया टू और ये किया एंटर। अब अगर मैं यहाँ क्लिक करूँगा तो मेरा ये यहाँ पर आएगा और सिंपल मेरे को क्लोज पे क्लिक करना है और मेरी जो भी वैल्यूज होंगी वो वापस आ जाएँगी। और ये देखिए जो फाइव मैंने यहाँ टाइप किया था, जो पहले एन ए दे रहा था फॉर्मूला से, अब वो आ जाएगा। अब मैं यहाँ पे मान लीजिए कुछ और भी टाइप कर देता हूँ, सपोज सिक्स टाइप कर देता हूँ, ये आ गई मेरे पास सिक्स, और यहाँ पर आकर मैं सिक्स देता हूँ और यहाँ पे सिंपल इस फॉर्मूला को कॉपी कर देता हूँ। मेरे को कुछ भी नहीं करना पड़ा। जो भी चीज यहाँ आ रही थी, ये देखिए नंबर से, वो उसने उसको अपने आप ही बढ़ा दिया with the help of this offset and count a command. तो इन दो फंक्शंस का यूज कर कर हम जो है ये जो कमांड है ये वाली यहाँ पे हम दे सकते हैं। अब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन की जगह डिटेल्स आ जाएगा या जो भी होगा आपके केस में, जो भी शीट का नेम होगा वो आ जाएगा और इस तरह से आप यहाँ पे इस चीज को यूज कर सकते हैं। ये फार्मूला आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, आप वहाँ से भी इसको कॉपी कर सकते हैं। पर मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इसको एक-एक स्टेप करके खुद ही टाइप करें, बिकॉज क्या है कि पहली बार में ये चीज नहीं आएगी, बहुत सारे हिट एंड ट्रायल आपको करने पड़ेंगे, तब जाके ये चीज जो होगी वो आपको मिलेगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही। आगे हम इसी तरह के डायनामिकली एक और चीज देखेंगे कि हम कैसे डायनामिकली करें और वो हमको सॉर्ट ऑफ एनिमेशन इफेक्ट देगा विद इन ग्राफ्स। तो अगले वीडियो में मिलते हैं उस चीज के साथ।